हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Commerce Heroes Classes. तो हम कंटिन्यू कर रहे हैं बजट एंड budgetary control के साथ। management accounting का ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। ऑलरेडी मैंने तीन क्वेश्चन इसके ऊपर करवाए, इलस्ट्रेशन वन टू थ्री। अब आपको फोर्थ वाले क्वेश्चन को एकदम सीरियसली देखना है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ। क्वेश्चन काफ़ी बड़ा है, सीरियसली इसको देखना। रजिस्टर्स को ओपन कर लो, रजिस्टर्स में मेरे साथ क्वेश्चंस को क्या करो, सॉल्व करो। प्लस अपना कैलकुलेटर भी निकाल लो, कैलकुलेटर भी थोड़ा आपको ऑपरेट करना आना चाहिए कि कैलकुलेशंस कैसे करते हैं, कैलकुलेशन फास्ट हो जाएगी आपका थोड़ा सा। तो कैलकुलेटर के साथ आप क्या करो, वीडियो को देखो एंड पूरा प्रॉपर अपना रजिस्टर में सॉल्व भी करना है आपको, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। और दोस्तों के साथ क्या करना है, शेयर करना है। और अगर क्वेश्चन अच्छे से समझ में आता है तो कमेंट कर दिया करो कि सर हमें क्वेश्चन समझ में आ गया, मुझे कैसे पता चलेगा आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा। और अगर और क्वेश्चंस भी आपको करने हैं तो मेरे को बताओ कि sir we want to practice more questions, तो मैं आपको और भी क्वेश्चंस करवाऊंगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं एक नए क्वेश्चन के साथ। इलस्ट्रेशन नंबर फाइव स्टार्ट करते हैं, ये भी देखना, अच्छा खासा क्वेश्चन है ये भी। A factory is currently working at fifty percent capacity, मतलब आपकी फैक्ट्री में अभी से पचास प्रतिशत काम चल रहा है और आप कितना सामान बना रहे हो, दस हज़ार यूनिट। अगर सौ परसेंट काम चल रहा होता तो कितने यूनिट्स बनते, बीस हज़ार यूनिट्स बन जाते। क्वेश्चन बोल रहा है एस्टिमेट करो प्रॉफिट, बताओ कि कंपनी को कितना प्रॉफिट होएगा जब वो काम करेगी कितना, साठ परसेंट, अस्सी परसेंट, ठीक है। तो आपको बजट बनाना है किस पर, साठ परसेंट पर बनाना है, अस्सी परसेंट पर बनाना है और पचास परसेंट का तो आपको गिवन ही है। एट सिक्सटी परसेंट वर्किंग, देखो जब आप सिक्सटी परसेंट काम करोगे और रॉ मटेरियल की जो कॉस्ट है वो दो परसेंट से बढ़ जाएगी। तो जो रॉ मटेरियल है, ऑब्वियसली जब आप ज्यादा सामान बनाओगे तो रॉ मटेरियल की खपत बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी, बढ़ेगी। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि रॉ मटेरियल आपका कितने परसेंट बढ़ जाएगा, दो परसेंट बढ़ जाएगा। और सेलिंग प्राइस जो है वो फॉल कर जाएगा कितने से, दो परसेंट से। तो बेटा जो सेलिंग प्राइस है ना वो फॉल कर जाएगा कितने से, दो परसेंट से। एट एट्टी परसेंट, अब बात कर रहा है किसकी, एट्टी परसेंट की। और रॉ मटेरियल कितने से इंक्रीज हो जाएगा, पांच परसेंट से। अब और ज्यादा आपने बनाया तो रॉ मटेरियल कितना परसेंट बढ़ गया, पांच परसेंट बढ़ गया। और सेलिंग प्राइस कितने से कम हो जाएगी, पांच परसेंट से। तो सेलिंग प्राइस कम कर दी हमने कितने से, पांच परसेंट से। एट फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी वर्किंग, अगर आप फिफ्टी परसेंट सामान जब बना रहे थे, प्रोडक्ट कॉस्ट एक सौ अस्सी पर यूनिट, मतलब जब आप फिफ्टी परसेंट सामान बनाते हो तो सामान की लागत क्या पड़ती है, कॉस्ट कितने का पड़ता है आपको, एक सौ अस्सी रुपए पर यूनिट का, है ना। मतलब आपको अपना बना के कितने का पड़ता है, एक सौ अस्सी का, और मार्केट में आप उसको कितने का बेच देते हो, एंड is sold at दो सौ पर यूनिट। तो उसको कितने का बेचते हो, सेलिंग प्राइस कितनी होती है, दो सौ पर यूनिट, तो बीस रुपए आप कमा लेते हो। The unit cost of rupees one eighty, अब ये जो एक सौ अस्सी रुपए वो कैसे लग रहा है, एक सौ अस्सी में सौ रुपए का तो क्या लग जाता है मटीरियल, तीस रुपए की क्या लग जाती है? लेबर। फैक्ट्री ओवरहेड कितने का लगता है? तीस रुपए का। और एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड कितने का लग जाता है? बीस रुपए का। तो टोटल अगर करोगे सौ और तीस, एक सौ तीस और तीस साठ और बीस अस्सी, तो एक सौ अस्सी का क्या दे दिया? ब्रेकअप दे दिया। ठीक है, अब आपको बजट बनाना है किसका? सिक्सटी परसेंट का और एट्टी परसेंट का। तो बेटा देखो फिफ्टी परसेंट आपको गिवन है, सिक्सटी परसेंट और एट्टी परसेंट कैपेसिटी का बजट बनाना है। अब ध्यान से देखना, अगर ये कंपनी फिफ्टी परसेंट की जगह सौ परसेंट बनाती तो कितने यूनिट बनता? बीस हजार यूनिट बनता। बीस हजार यूनिट का साठ परसेंट कितना होता है? टू सिक्स ट्वेल्व, तो कितना यूनिट बनेगा? बारह हजार। और अस्सी परसेंट कितना होता है? टू एट ज़ा सिक्सटीन, तो कितना बन रहा है? सोलह हजार यूनिट। तो साठ हजार यूनिट पर कितनी बनेगा? बारह हजार बनेगा। अस्सी परसेंट पे कितना बन जाएगा अपना? सोलह हजार बन जाएगा। या फिर ऐसे भी निकाल सकते थे, सर दस हजार बन रहा है कितने परसेंट पर? पचास परसेंट पर, तो बताओ सिक्सटी परसेंट पर कितना बनेगा, तो भी आ जाता। ठीक है, कैसे भी आप कर सकते हो, मतलब आपको पता होना चाहिए कि कितने यूनिट आपको बनाने हैं। तो पचास परसेंट पे दस हजार यूनिट बन रही है, साठ परसेंट पर बारह हजार यूनिट और इस पर सोलह हजार यूनिट। बेटा जब आप फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी पे काम कर रहे थे आपका रॉ मटेरियल कितने का लग रहा था? सौ रुपए पर यूनिट पर। तो सौ रुपए पर यूनिट पर लग रहा है, कितनी यूनिट बना रहे हो? दस हजार। तो दस हजार मल्टीप्लाई बाय सौ कर दोगे कितना आ जाएगा, है ना, इतना आ जाएगा। ठीक है, तो बेटा सौ को सौ रुपए का एक यूनिट था ना, और हम कितने यूनिट्स की बात कर रहे हैं? दस हजार। तो दस हजार को मल्टीप्लाई बाय कर दोगे सौ से कितना आ जाएगा? दस लाख। तो रॉ मटेरियल कितने का लगा? दस लाख। ऐसे ही अब देखो इसने क्या बोला था, यहाँ पर जो है रॉ मटेरियल कितने से बढ़ जाएगा? दो परसेंट से। तो सौ में दो परसेंट बढ़ गया तो कितने का हो गया? एक सौ दो रुपए का। अब एक सौ दो को किससे मल्टीप्लाई करोगे? बारह हजार से। तो बारह हजार मल्टीप्लाई बाय एक सौ दो करोगे तो कितना आ जाएगा? Twelve lakh twenty four thousand. और इसमें क्या बोला था, रॉ मटेरियल कितना परसेंट बढ़ जाएगा? पांच परसेंट। तो सौ का कितना हो गया? एक सौ पांच हो गया। एक सौ पांच को मल्टीप्लाई बाय किससे करना है? सोलह हजार से, कितना आ जाएगा? सोलह लाख अस्सी हजार। तो ऐसे तो सबसे पहले हमने किसका खेल खत्म करा? रॉ मटेरियल का। ठीक है, अब किसका खेल खत्म करना है? लेबर। लेबर कितने की है? तीस रुपए की। तो हर जगह कितना आएगा? तीस, तीस और तीस। तीस मल्टीप्लाई बाय दस हजार करोगे कितना आ जाएगा? तीन लाख। तीस मल्टीप्लाई बाय बारह हजार करोगे कितना आ जाएगा? तीन लाख साठ हजार। और तीस मल्टीप्लाई बाय सोलह हजार करोगे कितना आ जाएगा? चार लाख अस्सी हजार। ठीक है, तो लिब ये भी खत्म और ये भी खत्म। अब ध्यान से हमें जिसको करना है वो ये है। अब ये कौन सी कॉस्ट आ गई अपनी, एक तरीके से सेमी वेरिएबल आ गई, क्योंकि इसमें से कुछ परसेंट क्या है फिक्स्ड है और कुछ परसेंट क्या है वेरिएबल। अब देखो फैक्ट्री ओवरहेड कितने का हो रहा है, तीस रुपए का लगेगा, लेकिन इस तीस में से चालीस परसेंट क्या है फिक्स्ड। तो बेटा ध्यान से देखो, तीस रुपए का लग रहा है आपका फैक्ट्री ओवरहेड, उसमें से चालीस परसेंट क्या है आपका फिक्स्ड, और बाकी का साठ परसेंट क्या होगा फिर वेरिएबल। तीस का चालीस परसेंट अगर मैं करूं, तीस का चालीस परसेंट कितना आ जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, और बाकी का क्या आ जाएगा वेरिएबल, वो कितने का है अट्ठारह रुपए का, और फिक्स कितने का है बारह, है ना। अभी के लिए हम किसको पकड़ रहे हैं, वेरिएबल को पकड़ रहे हैं, फिक्स को अभी बाद में देखेंगे। तो अट्ठारह रुपए का हमारा क्या आ गया वेरिएबल। देखो यहाँ पर कितने का आ गया वेरिएबल, अठारह अठारह अठारह। अब अठारह को मल्टीप्लाई बाय कितने से करना है, दस हजार यूनिट्स। तो फैक्ट्री ओवरहेड का वेरिएबल कितना आ गया, एक लाख अस्सी हजार। और यहाँ पर अट्ठारह हजार को किससे मल्टीप्लाई बाय करना है, बारह हजार से, कितना आ जाएगा दो लाख सोलह हजार। और यहाँ पे अट्ठारह को किससे मल्टीप्लाई बाय करोगे, सोलह हजार से, कितना आ जाएगा two lakh eighty eight thousand. अब ध्यान से देखना, यहाँ पर फिक्स्ड कितना था बारह, और कितनी यूनिट्स बन रही थी हमारी फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी पे, दस हजार। तो बेटा ये खर्चा कितने का हो गया, एक लाख बीस हजार का हो गया ना। और ये एक लाख बीस हजार क्या है आपके कांस्टेंट। तो ध्यान से देखो, हर जगह हमने कितना लिखा, एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार और एक लाख बीस हजार। और उसके साइड में सर ये रेट लिखा हुआ है बारह, दस और साढ़े सात। ये कैसे आया, ये समझा रखा है पहले, कैसे आया ये, पीछे के क्वेश्चंस में हमने करा था। हाँ, ये जो एक लाख बीस हजार है इसको डिवाइडेड बाय किससे करोगे, दस हजार। यूनिट्स आप बना रहे हो कितना आया बारह। फिर एक लाख बीस हजार को किससे डिवाइड करोगे, बारह हजार से, कितना आ जाएगा दस। और ऐसे ही एक लाख बीस हजार को किससे डिवाइड करोगे, सोलह हजार से, तो कितना आ जाएगा साढ़े सात। इतना समझो। हम्म, अब ऐसे ही किसके साथ खेलना है, वेरिएबल ओवरहेड के साथ, क्योंकि वेरिएबल ओवरहेड में भी यही पंगा गिवन है। देखो वेरिएबल ओवरहेड कह रहा है कितना खर्चा लग रहा है बीस का, जिसमें से कि पचास परसेंट क्या है फिक्स्ड और पचास परसेंट क्या होगा वेरिएबल। तो बीस का पचास परसेंट कितना होता है दस, तो दस तो क्या हो गई हमारी वेरिएबल कॉस्ट। तो वेरिएबल कॉस्ट में अगर आप देखोगे तो कितना आ रहा है दस, दस और दस। दस मल्टीप्लाई बाय दस हजार कितना हो जाएगा एक लाख। दस मल्टीप्लाई बाय बारह हजार कितना हो जाएगा एक लाख बीस हजार, और दस मल्टीप्लाई बाय वो कितना हो जाएगा एक लाख साठ हजार, है ना।
हाँ जी, हाँ, फिक्स्ड वाला कैसे निकलेगा, ध्यान से देखो बेटा, दस रुपए फिक्स्ड आएगा और वो कितने यूनिट्स पर, दस हजार, तो कितना हो गया एक लाख, एक लाख, दस हजार मल्टीप्लाई बाय दस कितना हो गया एक लाख। तो ऊपर कितना लिखा आपने, एक लाख, एक लाख, एक लाख। अब एक लाख को डिवाइडेड बाय किससे करा, दस हजार से, तो कितना आया दस। एक लाख को डिवाइडेड बाय किससे करोगे, बारह हजार से, है ना, ये कितना था, हाँ बारह हजार। तो वन लाख डिवाइडेड बाय ट्वेल्व थाउजेंड करोगे कितना आएगा, एट पॉइंट थ्री थ्री। और एक लाख को डिवाइडेड बाय करोगे सोलह हजार से तो कितना आ जाएगा, सिक्स पॉइंट टू फाइव। अब इन सारे खर्चों को प्लस कर दोगे तो क्या आ जाएगी आपकी टोटल कॉस्ट। टोटल कॉस्ट आ जाएगी आपकी। सेल्स आपको गिवन है सब, नहीं सेल्स कहाँ है अपने पास, टोटल कॉस्ट ये रही, हाँ सेल्स दो सौ रुपए का है ना पर यूनिट। अब यहाँ पर देखो दो सौ मल्टीप्लाई बाय दस कितना हो जाएगा, बीस लाख, ठीक है। अब यहाँ पर कैसे आया ये सेल्स वेल्स, ये कैसे आया, देखो एक कॉस्ट हो गई और आपका यहाँ पर ये प्रॉफिट मार्जिन, एक सेकेंड देखो पहले का तो हमें पता था कि यहाँ पे जो सेलिंग प्राइस है वो कितनी थी, दो सौ। भाई फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी पे कितना सेलिंग प्राइस था, दो सौ। तो ये दो सौ मल्टीप्लाई बाय दस हजार यूनिट्स अगर आप करोगे तो कितना आ गया, बीस लाख। आपने बीस लाख की सेल करी और अट्ठारह लाख का क्या था खर्चा, तो प्रॉफिट कितने का आ गया बेटा, दो लाख रुपए का। क्वेश्चन में क्या बोला था, जब आप सिक्सटी परसेंट कैपेसिटी करोगे तो सेलिंग प्राइस कितने से कम हो जाएगा, दो परसेंट से। तो बेटा दो सौ में दो परसेंट कम कर दो, दो सौ में कितना परसेंट कम कर दो, दो परसेंट, तो कितना हो गया, चार रुपए कम हो गया। टू टू का कितना होता है, फोर। तो अब सेलिंग प्राइस कितने का हो गया, वन नाइनटी सिक्स। बेटा वन नाइनटी सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करोगे, कितना बेच रहे हो, बारह हजार यूनिट्स, तो ये कितना आ जाएगा, तेईस लाख बावन हजार। और खर्चा कितने का कर दिया आपने, इक्कीस लाख चालीस हजार का। तो twenty three lakh fifty two thousand में से माइनस कर दोगे इक्कीस लाख चालीस हजार, कितना आ जाएगा, दो लाख बारह हजार आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर बोला था कि सेलिंग प्राइस कितने से कम हो जाएगा, यहाँ पर पांच परसेंट से बोला था, तो दो सौ का पांच परसेंट कितना होता है, दस रुपए। तो एक सौ नब्बे का सेलिंग प्राइस हो गया। वन नाइनटी का सेलिंग प्राइस किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, सोलह हजार से, कितना आ जाएगा, थर्टी लाख फोर्टी थाउजेंड। तो आपके पास थर्टी लाख फोर्टी थाउजेंड हाथ में आए, लेकिन खर्चा कितने का हुआ, अट्ठाईस लाख अढ़ाई हजार रुपए का। था माइनस कर दोगे कितना आ जाएगा, दो लाख बारह हजार। और इसी के साथ ये वाला क्वेश्चन भी आपका क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है।